आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
Good morning students. तो आज का हमारा क्वेश्चन है, a bus driver is observing the image of a car in his rear view mirror. How does the size of the image change when the car approaches the bus? तो कार जो है वो बस के पास आती जा रही है, बस में लगा है क्या, एक रियर व्यू मिरर। इस रियर व्यू मिरर पे वो उसकी इमेज देख रहा है कार की, ठीक है। तो रियर व्यू मिरर जो होते हैं ना, ये हमेशा कॉन्वेक्स मिरर्स होते हैं, ठीक है। तो इसके लिए मुझे पता होना चाहिए कि कॉन्वेक्स मिरर कैसे इमेज फॉर्मेशन करते हैं। तो ये हमेशा डिमिनिश्ड इमेज बना के देते हैं, ठीक है। डिमिनिश्ड का मतलब जो कार एक्चुअली में आ रही होगी ना, उससे छोटी इमेज बना के दे रहा होगा। वर्चुअल इमेज बनाएगा और इरेक्ट बनाएगा, मतलब कार की इमेज सीधी दिखाई देगी, ठीक है। अब हम इसको एक बार बनाते हैं और एक बार अंडरस्टैंड करने की कोशिश भी करते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक बार कॉन्वेक्स मिरर बना लिया है और एक बार और बना लेंगे हम यहाँ पे सेकेंड टाइम भी। दो केसेस को ऑब्जर्व करेंगे तब हम इस क्वेश्चन को समझ पाएंगे अच्छी तरीके से। और यहाँ पे मैं इसका प्रिंसिपल एक्सिस एक बार बना देता हूँ पूरे पे, ठीक है। अब नोटिस करना, जब कार थोड़ा सा दूर है, ठीक है, यहाँ कहीं है मेरी कार, यहाँ कार की इमेज इसके ऊपर बनाते हैं, इधर कहीं इसका फोकस होगा और इसका सी, इधर focus C, focus C, focus C. तो देखो इससे अभी जो लाइट रेज जाएंगी वो कैसी जा रही होंगी, एक लाइट रे अगर पैरेलल गई तो ये यहाँ से ऐसे अवे हो जाएगी, ठीक है ना, मानते हो, ये लाइट रे कुछ ऐसे अवे ट्रेवल करेगी सच डेट इसको अगर आप पीछे एक्सटेंड करते तो ये फोकस पे कहीं मीट करती है। और दूसरी लाइट रे जो है वो किसकी तरफ भेज दी हम लोगों ने, सी की तरफ भेज दी, ठीक है। तो ये लाइट रे ना ऐसे जा रही है जैसे कहीं पीछे सी से मिलने वाली थी, अपने पाथ को रिट्रेस करेगा और इमेज फॉर्मेशन यहाँ हो गया इसका। ये इतनी छोटी सी इसमें इमेज बन गई। समझ में आ गई मेरी बात। अब मानते हैं कि ये जो कार है अभी और पास आ गई, कार चलते चलते पास आ गई होगी, मिरर के भी तो पास आ गई होगी अगर वो ट्रक के पास आ रही है तो, राइट। तो कार जो है मेरी काफ़ी क्लोज आ गई है, सोचो कार बहुत क्लोज है। अब अब क्या होगा बेसिकली, मैं फिर से वही एक लाइट रे जो है पैरेलल भेजता हूँ, कलर चेंज करते हैं पेन का। तो ये देखो एक लाइट रे मैंने पैरेलल भेज दी, ठीक है। जब ये पैरेलल लाइट रे जाएगी तो ये अगेन डाइवर्ज होगी, है ना, और कुछ इस तरीके से डाइवर्ज होगी कि हमें लगेगा कि ये इस फोकस से निकल रही है, ठीक है। इसको स्ट्रेट बना लेते हैं थोड़ा सा।
ठीक है, और दूसरी लाइट रे हम कैसे बनाते हैं, जो कि सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जा रही होगी, ठीक है, कहीं ऐसे जा रही है और ये कहीं ऐसे पीछे सेंटर ऑफ कर्वेचर की तरफ जा रही थी। आपकी बार इमेज फॉर्मेशन की तरफ नज़र डालो, आपकी बार इमेज इतनी बड़ी फॉर्म हो रही है, देख सकते हो आप लोग, ये आपकी बार इमेज है और ये पहले इमेज है, ठीक है। आप नोटिस करो ऑब्जेक्ट का साइज मैंने दोनों बारी में बिल्कुल सेम लिया है, ठीक है, ये दो यूनिट लंबा, पर इमेज का साइज आपकी बार पहले ना ये एक यूनिट से भी थोड़ा सा छोटा था, आपकी बार एक यूनिट से स्लाइटली बड़ा है। इसका मतलब क्या है, इमेज जो है ना, इमेज का साइज बढ़ रहा है जैसे जैसे मेरी कार पास आ रही है, राइट। इमेज साइज जो है इज इंक्रीजिंग, इमेज की साइज बढ़ रही है जैसे जैसे ऑब्जेक्ट मेरा पास आता जा रहा है, लेकिन कभी भी ये इस ऑब्जेक्ट के बराबर नहीं होगा, ठीक है। तो ये बात हमेशा ध्यान रखेंगे कि इमेज साइज कितना भी इंक्रीज हो जाए, इट ये कभी भी इमेज से ज़्यादा, ऑब्जेक्ट से ज़्यादा बड़ा नहीं होगा, ठीक है। ऑब्जेक्ट साइज से हमेशा कम ही रहेगा ये इमेज का साइज, इमेज साइज, तो ये बात ध्यान रखेंगे। इमेज साइज बढ़ रहा है पर कभी ऑब्जेक्ट जितना नहीं होगा। तो हमें समझ में आ गया कि उसको जो साइज है वो कैसा दिखाई देगा, जैसे जैसे कार पास आती जाएगी उसको साइज बढ़ता दिखेगा, पर वो साइज हमेशा ऑब्जेक्ट के साइज से छोटा ही रहेगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।